सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे Indian Navy Agniveer की भर्ती के बारे में। आपने Navy SSR में अप्लाई किया हो या एमआर में अप्लाई किया हो, फर्स्ट 2023 वाले बैच के बारे में बातें करने वाले हैं। तो आप में ऐसा बहुत बच्चों का हमारे पास कमेंट आ रहा था कि सर इस वाले बैच का एग्ज़ाम कब होगा, पीएफटी कब होने वाला है और मेडिकल कब होगा। तो इसी को लेकर बातें करने वाले हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखना, इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। अभी तक आपने ये वीडियो लाइक नहीं कराया तो लाइक कर देना, अपने मित्रों में इस वीडियो को शेयर कर दो। चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं दोस्तों हम आपके एग्ज़ाम के बारे में और आपके एडमिट कार्ड के बारे में। दोस्तों आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, एग्ज़ाम कब तक होने वाला है, ठीक है। बहुत बच्चों का कमेंट आ रहा था इसको लेकर कि सर आप इसको लेकर वीडियो बनाइए इस टॉपिक पर, तो भाई वीडियो आ चुका है। लेकिन दोस्तों सुनो मेरे भाई, नेवी का दोस्तों बिल्कुल ही पता नहीं है इस बार। दोस्तों उनको खुद कन्फ्यूज़न हो रहा है और हमें भी कन्फ्यूज़न कर रखा है, क्योंकि इस बार आपका दो एग्ज़ाम कराने वाली है Indian Navy. एक तो दोस्तों रिटन एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन, और दोस्तों एक तो स्टेज फर्स्ट में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। हम आपको दिखा देते हैं Selection Process में। दोस्तों स्टेज फर्स्ट में आपका एग्ज़ाम होगा दोस्तों, सॉलिस्ट बच्चे किए जाएंगे और ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। और स्टेज सेकंड में भी दोस्तों आपका पीएफटी के साथ रिटन एग्ज़ाम होने वाला है। स्टेज सेकंड एग्ज़ाम में एक तो रिटन एग्ज़ाम होगा, पीएफटी होगा और दोस्तों इंटेल मेडिकल होने वाला है। भाई कुछ भी मतलब कि हद हो गई है। एक तो भैया हमें कंफ्यूज कर रखा, एक खुद कंफ्यूज है दोस्तों। इस बार तो Indian Navy का आता पता ही नहीं है, ठीक है। और हमारी माने दोस्तों आपके इस बार नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो दो एग्ज़ाम होने वाले हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। और आपने नोटिफिकेशन पढ़ लिया होगा, ठीक है। कमेंट करके बताइए कि ये बात सही है या गलत है। आपके अकॉर्डिंग क्या लगता है दोस्तों, इस बार आपके दो एग्ज़ाम होने वाले या एक ही आपका एग्ज़ाम होगा। स्टेज फर्स्ट की बात कर लेते हैं दोस्तों, Selection Process में दे रखा है। स्टेज फर्स्ट में दोस्तों कंप्यूटर बेस आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और जिन्होंने भी अप्लाई किया दोस्तों वो बच्चे सॉलिस्ट किए जाएंगे। फिर उसके बाद आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला। भाई साहब छः सौ उनचास रुपये लेके भी आप बच्चों को सॉलिस्ट किए करोगे, भाई हद हो गई है बिल्कुल ही। मतलब कि एक तो पाँच सौ पचास रुपये फॉर्म की फ़ीस है और अठारह परसेंट दोस्तों जीएसटी अलग ले रहे हैं, तकरीबन निन्यानवे रुपये, सौ रुपये दोस्तों एक्स्ट्रा ले रहे हैं जीएसटी का, तो साढ़े छः सौ रुपये बर्बाद कर कर उसके बाद दोस्तों आपको सॉलिस्ट किया जाएगा, फिर आपको बुलाया जाएगा रिटन एग्ज़ाम के लिए। ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होने वाला है। कसम से हद हो गई है दोस्तों, इनको अता पता ही नहीं हो रहा बिल्कुल भी। और हमें कंफ्यूज कर रखा है कि पहले आपका स्टेज फर्स्ट में रिटन एग्ज़ाम होगा, बच्चे सॉलिस्ट किए जाएंगे। उसके बाद दोस्तों जब आप अपना स्टेज फर्स्ट यानी कि फेज़ फर्स्ट दोस्तों क्वालिफाई कर लोगे, पहला पड़ाव क्वालिफाई कर लोगे, उसके बाद आपकी मेरिट आएगी स्टेज सेकंड के लिए, ठीक है। और फिर दोबारा दोस्तों आपका एग्ज़ाम होने वाला है। वन सेकेंड, स्टेज सेकंड में दोस्तों आप देख सकते हैं रिटन एग्ज़ाम होगा, ऑफलाइन आपका रिटन एग्ज़ाम होने वाला, पीएफटी आपका होगा और हाँ दोस्तों इंटेल मेडिकल भी आपका होने वाला है। तो स्टेज सेकंड एग्जाम में दोस्तों ऑफलाइन आपके एग्जाम करा लें या ऑनलाइन आपके एग्जाम करा लें, कंफर्म हुआ नहीं है, ठीक है। तो स्टेज सेकंड एग्जाम में दोस्तों रिटन एग्जाम दोबारा रख दिया गया है और पीएफटी दोस्तों आपका होने वाला है। सभी को पता है आपके पीएफटी में क्या आएगा, फिजिकल में क्या आएगा। 1600 मीटर दोस्तों दौड़ होने वाली है, जो कि आपको यदि आप मेल हैं तो साढ़े छः मिनट में कंप्लीट करनी होगी, फीमेल हैं तो आठ मिनट में आपको कंप्लीट करनी होगी। बीस उठक बैठक होगा यदि आप मेल हैं और बारह पुशअप्स आपका होने वाला है, और फीमेल है तो दोस्तों पंद्रह उठक बैठक होगा और दस आपका दोस्तों सिटअप्स होने वाला है, ठीक है। तो ये फिजिकल में आपके होगा। तो स्टेज सेकंड एग्जाम में दोस्तों ये होने वाला है ये सब, ठीक है। और दोस्तों इंटेल मेडिकल भी दोस्तों रख दिया गया है। मेडिकल इस बार दो बार कराने वाली Indian Navy और दो बार दोस्तों आपका रिटन एग्जाम कराने वाली है। हद हो गई है दोस्तों, बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है। इस बार तो दोस्तों आता है पता बिल्कुल भी नहीं है। और कई बच्चों ने दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप ही नहीं करा, इसके चलते भाई एक चार साल की भर्ती में बच्चों का दोस्तों बिल्कुल ही रुला दिया है। चार साल की भर्ती है, सभी को पता है अग्निवीर के तहत दोस्तों ये भर्ती आई है। इसमें दोस्तों बच्चे ये सोच रहा है कि चार साल सेवा देने के बाद क्या हमें परमानेंट जॉब मिल जाएगी। बच्चों के साथ दोस्तों बिल्कुल ही भेदभाव हो रहा है, बच्चे के भविष्य के साथ दोस्तों खिलवाड़ किया जा रहा है। इसी वजह से दोस्तों इतने कम आवेदन हो रहे हैं। और ये आप जानते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है, अट्ठाईस दिसंबर कर दी गई है। भाई ये तो करोगे ही, इतनी महंगी दोस्तों फीस ले रहे हैं, साढ़े छः सौ रुपये दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस जा रही है। सौ रुपये कर देते कोई बात नहीं है, दो सौ कर देते कोई बात नहीं है, ढाई सौ कर देते कोई बात नहीं है। अब गरीब बच्चे दोस्तों कौन देगा, ठीक है। अपनी जेब से दोस्तों कोई तो कमाने वाला नहीं है, घर से ही दोस्तों पैसे जाता है। तो इतना दोस्तों रुपए किसी का बजट है, किसी का बजट नहीं है। इसी वजह से दोस्तों काफ़ी कम आवेदन हो रहे हैं। हम अप्लाई कर देंगे, आप अप्लाई कर दोगे, किसी के पास दोस्तों पैसे होते हैं, किसी के पास नहीं है। इनको सोचनी चाहिए थी। और चार साल की भर्ती है, ये भी सोचना चाहिए था कि दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस कम रख देते हैं, दो सौ पच्चीस रुपये या दो सौ रुपये। पहले कितनी होती थी, दो सौ पच्चीस के आसपास रहती थी, लेकिन इस बार दोस्तों बिल्कुल ही आंकड़ा तोड़ दिया है और अठारह परसेंट जी एस टी और लगा दिया है। भाई तौबा तौबा, बिल्कुल हद कर दी है। आपके स्टेज सेकंड एग्जाम में दोस्तों हमने आपको बता दिया। बात कर लेते हैं स्टेज सेकंड एग्जाम के बारे में। तो रिटन एग्जाम होगा आपका और पीएफटी होने वाला, फिजिकल होगा एंड इनिटेल मेडिकल आपका होने वाला है, ठीक है। और स्टेज थ्री एग्जाम में दोस्तों ये आप क्वालिफाई कर लोगे स्टेज टू एग्जाम को, उसके बाद दोस्तों आपकी मेरिट लिस्ट आएगी।
एंड ये मेरिट लिस्ट आएगी आपको वन सेकंड दोस्तों, ये आएगी अप्रैल में, ठीक है, अप्रैल 2023 में आपकी मेरिट आएगी। उसके बाद आपका स्टेज थ्री एग्ज़ाम होगा, जब आप स्टेज टू एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लोगे। और दोस्तों स्टेज टू एग्ज़ाम के नंबर जोड़ेंगे, ठीक है, स्टेज टू एग्ज़ाम के नंबर जोड़ेंगे। और आपको बता दें आपके फिजिकल क्वालिफाई आपको करना होगा, ठीक है, तभी दोस्तों आप स्टेज थ्री एग्ज़ाम में जगह बना पाओगे। और स्टेज थ्री एग्ज़ाम में आपका क्या होने वाला है एग्जामिनेशन में दोस्तों, फाइनल मेडिकल होगा I N H Chilka में, ठीक है, I N H Chilka में आपका मेडिकल होने वाला है, ये बात आप क्लियर समझ चुके हो। तो अप्रैल में दोस्तों आपकी मेरिट लिस्ट आएगी, यदि इस लिस्ट में नाम होगा तो वर्दी आपकी होगी, ठीक। जो आपने सपना देखा था Indian Navy ज्वाइन करने का, दोस्तों बिल्कुल ही मजाक बना दिया है, लेकिन हम कह सकते हैं हमारी सेना है, हमें गर्व है। तो दोस्तों आपको जाना है, सपना है, एम है आपका, तो तैयारी में आप लग जाइए। और ये मत सोचिए कि चार साल की भर्ती है या दो साल की है, आपको सेवा देनी है। जबकि एक महीने की दोस्तों आपको सेवा देनी हो, हम तैयार हैं, ठीक है। तो इसका गर्व आपको होना चाहिए, तो आप जाइए ज़रूर और अपना बेस्ट देना, ठीक है। ये मत सोचना कि चार साल की दोस्तों भर्ती है, उसमें पच्चीस परसेंट दोस्तों आरक्षण भी तो है, क्या पता आपका दोस्तों परमानेंट जॉब हो जाए, ठीक है। आपको पॉजिटिव सोचना है। तो स्टेज थ्री एग्जाम में दोस्तों आपका फाइनल मेडिकल होगा है ना चिल्का में, ये वाली बात आप क्लियर समझ चुके हो। अब आ जाते हैं दोस्तों मेन टॉपिक पर कि इस बार अग्निवीर का दोस्तों आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है, एडमिट कार्ड आपका कब आएगा, फिजिकल कब होगा, ठीक है। तीन स्टेज होने वाले हैं, तो पहला स्टेज आपका कब होगा, दूसरा स्टेज दोस्तों कब होने वाला है, जो ही बताएंगे एक्सपेक्टेड बताएंगे दोस्तों, अभी कंफर्म डेट आई नहीं है, ठीक है, सभी को पता होगा। तो हमारे अकॉर्डिंग देखा जाए तो आपकी अप्रैल में मेरिट लिस्ट आएगी, ठीक है। तो मेरिट लिस्ट के दोस्तों तकरीबन जो मेरिट लिस्ट आती है आपके एग्ज़ाम ख़त्म होने के डेढ़ या दो महीने बाद आती है, ठीक। और इस बार ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होने वाला है, तो एक्सपेक्टेड हम आपको बताएं तो इस बार दोस्तों अग्निवीर एसएसआर और अग्निवीर एमआर का जो एग्ज़ाम होने वाला है वो होगा फेब में, ठीक है। फरवरी में दोस्तों आपका एग्ज़ाम होगा, फरवरी 2023 में। और फरवरी 2023 में दोस्तों कब तक आपका एग्ज़ाम हो सकता है, तो दोस्तों फरवरी के मिड तक पूरे चांस लग रहे हैं दोस्तों, फरवरी के मिड तक Indian Navy Agniveer का एग्ज़ाम करा देगी, ठीक है। अग्निवीर का दोस्तों इस बार आपके एग्ज़ाम फरवरी में होने वाला है, एक्सपेक्टेड डेट हम आपको बता रहे हैं। और फरवरी के पहले सप्ताह में यानी कि फर्स्ट वीक में दोस्तों आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, क्योंकि बारह या तेरह दिन पहले दोस्तों आपके एग्ज़ाम से Indian Navy आपका एडमिट कार्ड जारी कर देती है। जब आपके एग्ज़ाम होता है दोस्तों बारह से लेकर तेरह दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाता है एग्ज़ाम से, ठीक है। तो फरवरी के मिड में दोस्तों आपके एग्ज़ाम हो सकता है, हमने आपको बता दिया है। ऑलमोस्ट देखा जाए तो डेढ़ या दो महीना आपके पास है पूरा तैयारी करने के लिए, ठीक है। तो डेढ़ महीना लेकर चलो पहले तो आप, ठीक। तो जिन्होंने भी अग्निवीर एसएसआर या एमआर में अप्लाई किया है दिन रात एक कर देना दोस्तों, जो भी आपकी फ़ीस गई है ये पूरा वसूल करना है आपको, तो लग जाओ आप तैयारी में। माता पिता का नाम रोशन करना है, दिन रात एक कर देनी है। वक्त आ चुका कुछ कर दिखाने का, अभी नहीं तो कभी नहीं। बाद मत कहने कि सर एक नंबर से रह गया, दो नंबर से रह गया, तैयारी कर लेता तो आज वर्दी मेरे पास होती, कांधों वर्दी होती। तो अभी आपके पास टाइम है कुछ कर दिखाने का दोस्तों, आर पार की लड़ाई है। जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस भरी है, अपने माता पिता से पैसे लिए हैं दोस्तों, आप जानते हैं दोस्तों पैसे ऐसे नहीं आ जाते हैं, मेहनत करना पड़ता है, माता पिता मेहनत करते हैं तब जाके दोस्तों इतना पैसा कर पाते हैं कि हम फॉर्म फिल कर पाएँ। अपने माता पिता से दोस्तों पैसे लेते हैं कि हम अपने माता पिता का नाम रोशन कर पाएँ। तो दोस्तों जो भी आपने पे किया है इस फॉर्म के लिए, कसम दोस्तों इस बार सिलेक्शन लेकर रहना, कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो भाई लग जाओ आप अभी से तैयारी में, दिन रात एक कर देनी है, लेकिन इस बार अग्निवीर बनना है आपको। ये मत सोचिए कि चार साल की भर्ती है, दो साल की, एक साल की है, आपको अपनी सेवा देनी है भारतीय सेना में, ठीक है। भारत का नाम रोशन करना है तो आप तैयारी कीजिए दोस्तों, आपको आगे और मौका मिलेगा, ठीक है। बेस्ट करना है आपको। तो हमने आपको बता दिया है कि फरवरी में दोस्तों इस बार अग्निवीर का एग्ज़ाम करा सकती है Indian Navy, Navy SSR का और एमआर का, ठीक है। और फिजिकल दोस्तों साथ में ही हो रहा है, हम बाकी बाद में बता दें कोई भी अपडेट आएगा दोस्तों, पहले क्या होगा क्या नहीं, ठीक है। पहले तो आपका ऑनलाइन रिटन एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड दोस्तों एग्ज़ाम होने वाला है, तो ये आपका फरवरी में हो सकता है, ठीक है। बाकी फरवरी के बाद मार्च में दोस्तों आपका पीएफटी होगा, ये बात आप क्लियर समझ चुके हो। पीएफटी, रिटन एग्ज़ाम और दोस्तों आपका इंटर मेडिकल, ये तीनों साथ में होने वाले हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं स्टेज सेकंड एग्ज़ाम में। तो फरवरी का दोस्तों आप टारगेट रख कर चलो, ठीक है। मान के चलो कि आपके पास डेढ़ महीना तैयारी करने के लिए, और इन डेढ़ महीना में कुछ करके दिखाना है आपको, माता पिता का नाम रोशन करना है। और ये टाइम दोस्तों बार बार नहीं आएगा आपके पास, बाद में कहोगे सर हमारी उम्र निकल चुकी है, हम अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों ये आपकी उम्र है और फॉर्म आपने भर दिया है, एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस जमा कर दी है, तो आप तैयारी में लग जाइए। बाकी कोई भी अपडेट आएगा Indian Navy तरफ से तो पल पल की जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना और आप Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो, अपडेट वहां पर मिलता रहता है नेवी से जुड़ा, ठीक है। तो आप Telegram पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आया हो आपको तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना, जितना हो सके दोस्तों इस वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।